दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ है उसके बहुत सारे डाउट इस वीडियो में हम आपके क्लियर करेंगे कि जिनका गैप है वो क्या कर सकते हैं, EWS सर्टिफिकेट कब का लगेगा, कट ऑफ लिस्ट कब तक आएगी, डॉक्यूमेंट SUBMIT करने के लिए कितना टाइम मिलेगा, अगर अभी तक Original मार्कशीट नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, और Affidavit Certificate ये क्या होता है, इसको कैसे बनवाएँ, और कौन से चार ऐसे कोर्स हैं जिनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, counselling कब से होगी, रिजल्ट में मैक्सिमम एंड मिनिमम मार्क क्या होता है। पेपर आ-, आसान आया था इस बार, लेकिन उसके बावजूद भी कट ऑफ थोड़ा कम ही आएगा, उतना ज़्यादा नहीं जाएगा। तो क्या है, इन सब के बारे में मैं चर्चा करेंगे। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक करें और शेयर भी करें। तो इन सब के बारे में बताने से पहले आपको थोड़ी जानकारी और भी दिखा देते हैं। यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हैं कि महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ सीट से चार गुना अधिक अभ्यर्थियों को मिलेगा counselling में मौका। यानी कि हमने एक बताया था कि इस बार मतलब पेपर आसान था, लेकिन कट ऑफ उतना ज़्यादा नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, सीट से चार गुना अधिक अभ्यर्थियों को मौका दिया जा रहा है counselling के लिए। तो इसका मतलब है जब चार गुना अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा तो कट ऑफ उतना ज़्यादा नहीं जाएगा, और ये एक अच्छी खबर है सभी छात्रों के लिए। और भी चीज़ देख सकते हैं कि महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के स्नातक व स्नातकोत्तर में दाखिले के लिए ऑनलाइन counselling प्रक्रिया इसी सप्ताह से शुरू होने वाली है। प्रवेश परीक्षा का परिणाम घोषित होने के बाद प्रवेश सेल दाखिले के लिए कट ऑफ मेरिट बनाने में जुटा हुआ है। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के स्नातक व स्नातकोत्तर के दाखिले के लिए ऑनलाइन counselling इसी सप्ताह से शुरू होने वाली है। प्रवेश परीक्षा का परिणाम घोषित होने के बाद प्रवेश सेल दाखिले के कट ऑफ मेरिट बनाने में जुटा हुआ है। आरक्षण के नियमों के अनुसार कट ऑफ मेरिट तीन दिनों में जारी होने की संभावना है, मतलब कि पंद्रह तक आपकी कट ऑफ जारी होने की पूरी संभावना है। counselling की शुरुआत बीए, बीकॉम व बीएससी से की जाएगी। ऑनलाइन counselling के तहत सीट से चार गुना अधिक अभ्यर्थियों को ऑनलाइन प्रमाण पत्र अपलोड करने का मौका दिया जाएगा। तो एक अच्छी खबर है सभी छात्रों के लिए कि चार गुना से अधिक या फिर चार गुना छात्रों को मौका मिलेगा कि वो अपना प्रमाण पत्र जो है ये अपलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को निर्धारित तिथि के भीतर प्रमाण पत्र अपलोड करने होंगे। प्रवेश सेल इसका सत्यापन ऑनलाइन करेगा। इसके बाद चयनित अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों की हार्ड कॉपी संबंधित विभाग से सत्यापन भी कराना होगा। तो मतलब जो भी डॉक्यूमेंट आप करेंगे उसके अलावा और भी हो सकते हैं, तो उनका सत्यापन हार्ड कॉपी से भी किया जाएगा। वहीं शुल्क जमा करने के बाद अभ्यर्थियों को संबंधित पाठ्यक्रम में दाखिला मिल जाएगा।
और यहाँ पर देख सकते हैं कि काशी विद्यापीठ के उनसठ पाठ्यक्रमों में से उनतीस पाठ्यक्रमों में प्रवेश परीक्षा कराई गई। वहीं तीस पाठ्यक्रमों में महज सत्रह सौ छाछठ आवेदन आए थे। निर्धारित सीट के सापेक्ष दोगुने से कम ऑनलाइन आवेदन आने के कारण तीस पाठ्यक्रमों में दाखिला मेरिट से हो कराने का निर्णय लिया गया। मेरिट से होने वाले पाठ्यक्रमों में दाखिले की काउंसलिंग विभाग स्तर पर कराने का निर्णय लिया गया है, जबकि प्रवेश परीक्षा वाले उनतीस पाठ्यक्रमों की काउंसलिंग के लिए सेल भी गठित किया जा चुका है। और बात करें कि प्रायोगिक परीक्षा के पेच में इन चार पाठ्यक्रमों का फंसा हुआ है रिजल्ट कौन कौन से हैं कि B Muse, M Muse, B P Ed व एम पी एड। मतलब प्रायोगिक परीक्षा के कारण इनका अभी तक रिजल्ट घोषित नहीं किया गया है। तो ये चार कोर्स हैं कि इनका मेन रीज़न है प्रायोगिक परीक्षा, इसी के कारण इनका रिजल्ट अभी तक फंसा हुआ है। तो अब बात कर लेते हैं दूसरी चीज़ों की। सबसे पहले बात आती है कि जिनका गैप है वो क्या कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो ट्वेल्थ करने के बाद गैप कर देते हैं, फिर किसी भी कारण के बस कभी भी गैप कर देते हैं, तो वो स्टूडेंट क्या करें, तो ऐसे छात्र अपना Affidavit Certificate बनवा लें, क्योंकि जिन छात्रों का गैप हो जाता है उनका Affidavit Certificate लगता है। और Affidavit Certificate ये कहाँ पर बनता है इसकी अगर बात करें तो ये अपने तहसील में जाकर बनवा सकते हैं, फिर अपने डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पर एडवोकेट मिल जाए वहाँ पर ये बन जाता है, Affidavit Certificate वहाँ पर बन जाता है। तो अपना Affidavit Certificate बनवा लें जिन भी स्टूडेंट का गैप है। और EWS सर्टिफिकेट क्या होता है, ये होता है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन। जो जनरल के स्टूडेंट होते हैं उनके पास EWS का सर्टिफिकेट होता है। अगर आपने फॉर्म ऑनलाइन में अपना EWS लगवाया था तभी ये EWS लगेगा, बाद में EWS नहीं लगता है। तो ये कब लगेगा, जब आपका मांगा जाता है EWS सर्टिफिकेट तभी ये लगता है, वरना नहीं लगेगा। तो EWS सर्टिफिकेट कब का लगेगा, तो जब आपने ऑनलाइन आवेदन कराया है तभी का लगेगा, जिस ईयर में करवाया है तभी का लगेगा, उसके बाद का नहीं लगेगा। अगर आपने 20 में कराया है तो 20 का लगेगा, 21 में कराया है तो 21 का लगेगा। और बात करें EWS सर्टिफिकेट की, तो ये केवल एक फाइनेंशियल ईयर के लिए ही वैलिड रहता है। मतलब कि अगर आपने एक अप्रैल को ऑनलाइन कराया है तो ये 31 मार्च तक ही वैलिड रहेगा। भले ही आपने 30 मार्च को कराया हो, 30 मार्च 2020 में अगर कराया है तो ये केवल 31 मार्च दो सन 2020 तक ही मान्य रहेगा। केवल एक फाइनेंशियल ईयर के लिए ही वैलिड रहता है EWS सर्टिफिकेट। तो आपने जिस ईयर में अपना फॉर्म ऑनलाइन कराया है उसी में ये वैलिड रहता है, उसी में मान किया जाएगा।
अब बात करें कि डॉक्यूमेंट SUBMIT करने के लिए कितना टाइम मिलता है, तो ये आपकी यूनिवर्सिटी खुद फिक्स करेगी कित, कितना टाइम हमको देना है। ज़्यादा मतलब भर का टाइम आपको मिल जाएगा, चार पाँच दिन का टाइम तो मिल ही जाएगा डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए। अगर अभी तक Original मार्कशीट नहीं है तो क्या करें, तो आपका जो भी रिजल्ट आया था तो उसका ही प्रिंट आउट निकलवा लें। और ये तो यूनिवर्सिटी जानती ही है कि Original आपके पास नहीं है, तो उसका भी वो खुद अपना प्रिपेयर कर लेंगे। किन चार स्टूडेंट कोर्स का रिजल्ट नहीं आया है और क्यों नहीं डिक्लेयर हुआ है, इसकी जानकारी हम आपको बता चुके हैं। counselling कब से होगी इसके बारे में भी हमने बताया कि पंद्रह तक आपका हो सकता है कि cut off list आ जाए और उसके बाद से तुरंत counselling भी शुरू हो जाए। रिजल्ट में मैक्सिमम और मिनिमम मार्क कितना होता है, ये क्या होता है, तो रिजल्ट में जो मैक्सिमम और मिनिमम मार्क होता है, ये कुल जो रिजल्ट में मैक्सिमम मार्क और मिनिमम मार्क है, ये कुल मार्क मतलब जो आपने प्राप्त किए हैं, जो आपका प्राप्तांक है और भारांक जिसको वेटेज बोलते हैं, ये होता है। मैक्सिमम मार्क और मिनिमम मार्क आपके प्राप्तांक और आपका वेटेज होता है। पेपर आसान होने के बाद कट ऑफ क्यों ज़्यादा नहीं आएगा, क्योंकि इस बार चार गुना अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। पहले तीन गुना छात्रों को मौका दिया गया था, इस बार चार गुना छात्रों को मौका दिया जाएगा। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो ये सभी जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, all the best.